हेलो मेरे दोस्तों, तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए BesanKaChila। जी हाँ, लेकिन ये नॉर्मल चीला नहीं है, इसमें ढेर सारी सब्जी हैं। बच्चे कितना नखरे करते हैं ना सब्जी को खाने के लिए, तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसा चीला जिसमें ढेर सारी सब्जियों के गुण होने वाले हैं। तो आइए देखते हैं कि इन चीलों को मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ मैं सबसे पहले चार बड़े चम्मच बेसन को ले रही हूँ और मैंने इन, अ, बेसन को पहले से ही छान लिया था, तो बेसन को ज़रूर छानें, इससे वो थोड़ा सा फ्लफ़ी भी हो जाता है और हमारे चीले भी बहुत अच्छे से बन के तैयार होते हैं। तो अब मैं यहाँ पानी की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ध्यान रखें कि हमारे बेसन के चीलों को जब हमें बनाना है तो उसके बैटर को हमें धीरे-धीरे मिक्स करना है और इसमें एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। तो मैं देखिए बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर रही हूँ और धीरे-धीरे पानी को ऐड करना है ताकि एक भी लम्स ना रहे। तो देखिए मैंने बैटर तैयार कर लिया है, इसको मैं अच्छे से अभी फेंट रही हूँ। तो मैंने लगभग यहाँ जब मैंने ये चीज़ें बनाई थी तो मैंने कम से कम 10 मिनट इसको अच्छे से फेंटा था। चार चम्मच मैं इसमें वेजिटेबल ऑयल मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमें ऐसे ही फेंटना है इसको 10 मिनट तक। 10 मिनट फेंटने के बाद मैं इसे 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख रही हूँ। तो यहाँ 10 मिनट हो चुके हैं रेस्ट करे हुए। तो अब मैं इसमें सब्जियों को ऐड करूँगी। तो आप काउंट करना कि मैंने कितनी सब्जी इसमें डाली है। तो यहाँ सब्जी आप अपनी पसंद की ले सकते हैं। तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने काटे हैं और अब मैं यहाँ पे 10 से 12 पालक के पत्ते को मैंने अच्छे से धो के इसको काट लिया था। तो एक कटोरी पालक है और लगभग एक मीडियम साइज़ की मैं यहाँ पे शिमला मिर्ची को ऐड कर रही हूँ। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ढेर सारा धनिया। तो एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हम बची हुई सब्जियों को डालेंगे। तो मैं यहाँ पे एक बड़े साइज का मैंने गाजर को कद्दूकस कर लिया था, अब उसको डाल रही हूँ। और अब हम यहाँ पे डालेंगे हरी प्याज, लगभग एक कटोरी है और अगर नाप से माने तो दो से तीन हरी प्याज थी, उनको मैंने पूरा अच्छे से कट कर लिया था। तो उसकी पत्तियों को और प्याज को दोनों को मैंने अच्छे से कट कर लिया था। इसको अच्छे से अब मिक्स कर रही हूँ मैं। तो अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो हरी मिर्ची, इसको मैंने बारीक काट लिया था। और अब मैं एक चम्मच यहाँ पे अजवाइन डाल रही हूँ।
और एक वन फोर्थ टेबल स्पून डाल रही हूँ हींग। आधी टेबल स्पून मैंने डाली है यहाँ पे हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची और अपनी स्वाद के अनुसार नमक। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बेसन वाली चीज़ों में अजवाइन को ज़रूर डालें क्योंकि थोड़ा सा बेसन को पचने में प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए। बैटर मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा इसमें पानी मिक्स कर लिया था। यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है। तो देखिए अब मैं एक चम्मच इसमें डाला है और दूसरा चम्मच इसको अब अच्छे से हमें फैला लेना है। देखिए कितनी सारी सब्जी हैं। बच्चे हमारी सब्जी खाने में कितनी ना नुकर करते हैं कि मम्मी सब्जी नहीं खानी है, नहीं खानी है, पालक नहीं खानी है, लेकिन ये चीला बच्चे ज़रूर खाएंगे और उनको पसंद भी आने वाला है। तो इसको हम ढक के पकाएंगे क्योंकि बेसन को थोड़ा पकने में समय लगता है। तो सात से आठ मिनट हो गए थे और ऊपर से पूरा चीला अच्छे से पक पका सा लग रहा था, तो इसको अभी हम पलट लेते हैं। देखिए पीछे से कितना अच्छा कलर आया है और ये चीला अच्छे से पक गया है। पाँच से दस मिनट इसे हमें अच्छे से हम और पकाएंगे। थोड़ा सा ऑयल डाल लेते हैं। अगर नॉन स्टिक तवा है तो आपका ऑयल बहुत कम लगने वाला है। थोड़ा सा ढक के इसको और पका लेते हैं क्योंकि बेसन कच्चा रहेगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए इसको अच्छे से पकाना है। और ये देखिए हमारा चीला बिल्कुल रेडी है। तो ये चीला ज़रूर बना के देखिए, आप लोगों की फैमिली में बहुत पसंद आने वाला है। और इसको मैंने ये चार भागों में काट लिया था चीले को, तो बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा है। ढेर सारी इसमें सब्जियां हैं, बच्चों को सब्जियों के ढेर सारे गुण मिलने वाले हैं। तो आप अपनी पसंद की सब्जियां इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो बना के देखिए ये चीला और ज़रूर मुझे बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।